प्रश्विन मास की कृष्ण पक्ष की दश्मीति थी पुनर वसु नामक नक्षत राज होगी आज का राहुकाल शाम 3 बचकर 17 मिनट से शाम 4 बचकर 49 मिनट तक रहेगी आज का बिजीत मूरत सुबह 11 बचकर 50 मिनट से दो पहर 12 बचकर 49 मिनट तक रहेगी दिशा शूल उत्तर दिशा यदि आप किसी कारणवर्ष इस दिशा में आत्रा कर रहे हैं तो गुड़ खाकर घर से बहाल जाएं लाबकारी होगा मित्रो यदि आप भी किसी प्रॉब्लम में फसे हुए हैं तो आप अपना कोश्चन पूछ सकते हैं लेकिन धीरज बनाय रखना ही सबसे बड़ी चुनोती है समय भी आपको रेंगता सानुबा होगा और आप जिस गती से चाहते हैं उससे काम नहीं हो पाएंगे अगर आप जल्दी भी मचाएंगे तो सब गरबर हो जाएगा खुद को शांत रख पाने की किसी क्रिया के साथ दिन के शुरुआत करें आप में आप सभी बाधाओं और चुनोतियों से पार पाने के लिए परयापत उर्जा है जो आपके सामने आने वाली है हाला कि कुछ ऐसे भी मुद्धे हैं जनमें आपका काफी समय और उर्जा लग जाएगी इसमें आप बहुत ठके हुए हैं और तनाव ग्रस्त सा महसूस कर सकते हैं इसके लिए पहले ही तयार हो जाएं और अपना मन पसंद खाना पका कर रखें जिसका आननद आप सारा काम करने के बाद उठा सकते हैं प्यार और समन्द आपको अपने समन्द के बारे में इस पस्टता से देखने और कोई सटीक फैसला लेने के लिए अपना बनावटी चश्मा उतार कर देखना होगा किसी भी समन्द को ये मान कर कि ये तो होना ही था या फिर केवल समाजिक दबाओ के चलते सहन न करें या जाशने के कोशिश करें कि क्या आप इससे खुश हैं अगर इसका जवाब नहीं है तो इस रिष्टे से बाहर आने का सबसे अच्छा समय है करियर और धन आज कार रहस्तल पर कई अलग तरह की स्थितियां आपके समक्षाएंगी और आप इसके लिए बाद होने की आप स्थितियों के अनुसार सही निर्णने लेकर आगे बढ़ें आज आपके काम के नेतिकता के लिए अत्रक्त ध्यान देनी की जरूत है अपने स्थितियों के साथ ना चलने के कारण कुछ तनाव के स्थितियां सामने आ सकती है लेकिन अपने मालिक की नजरों में आप आएंगे और उनका भरोसा भी जीतेंगे और इस चीज के कारण आपके करियर पर इसका सकरात्मक प्रभाव पड़ेगा मित्रो इस वीडियो में दी के जानकारे यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजे ज्यादे स्यादा शेर कीजे और अपनी कमेंट में अपने हमें अपनी प्रॉब्लम बताएं ताकि हम आपके लिए उपाए बता पाएं आप सबी का धन्यवाद जैश्री राम